नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल पर। वैदिक सभ्यता में हम लोग पढ़ रहे थे MCQ बेस्ड क्वेश्चंस और अभी तक मैंने दो सेट करा दिए हैं, तो ये तीसरा सेट होगा। इसमें भी हम लोग इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। सेट तीसरा क्वेश्चन पहला है, ऋग्वेद में है। ऋग्वेद में आपको बताना है कितने मंडल, कितने सूक्त एवं कितनी ऋचाएँ हैं। ऋचाएँ का मतलब यहाँ पर होता है मंत्र। तो देखिए यहाँ पर पहला ऑप्शन दिया है दस मंडल, एक सौ अट्ठाईस सूत्र, सूत्र या सूक्त और दस हज़ार आठ सौ पचास ऋचाएँ। तो इसमें दस मंडल सही है और एक हज़ार अट्ठाईस सूक्त भी सही, लेकिन ये जो ऋचाएँ हैं ये थोड़ा सा गलत है, तो ये नहीं होगा। इसी प्रकार दूसरे में देखिए बारह मंडल दिया है तो ये गलत हो जाएगा, इसमें ग्यारह मंडल दिया है तो ये गलत हो जाएगा। चूँकि मंडल दस ही हैं तो या तो आपका डी सही होगा या तो ए सही होगा। तो अब देखिए यहाँ पर देखिए डी वाला देखिए और ए वाला देखिए, दोनों में आप थोड़ा सा यहाँ पर समझ लीजिए। दस मंडल दोनों में है तो दोनों, ये पहला तो ये सही हो जाएगा। एक हज़ार अट्ठाईस सूक्त इसमें भी, इसमें भी। अब ऋचाएँ जो हैं वो दस हज़ार पाँच सौ अस्सी हैं, इसमें देखिए पाँच सौ अस्सी लिखा है और इसमें देखिए आठ सौ पचास, तो इसलिए जो सही होगा वो हो जाएगा डी। डी आपका बिल्कुल सही होगा। दस मंडल, एक हज़ार अट्ठाईस सूक्त एवं दस हज़ार पाँच सौ अस्सी ऋचाएँ या फिर मंत्र भी आप बोल सकते हैं। फिर दूसरा प्रश्न है, आरंभिक वैदिक साहित्य में सर्वाधिक वर्णित नदी है। कौन सी नदी ऐसी जिसका सबसे अधिक बार वर्णन किया गया है? तो ऑप्शन ए हो जाएगा सिंधु नदी। फिर है उपनिषद काल में राजा, सॉरी, उपनिषद काल के राजा अश्वपति शासक थे कहाँ के? तो केकय के, केकय। चौथा क्वेश्चन है, आत सॉरी अध्यात्म ज्ञान के विषय में नचिकेता और यम का संवाद किस उपनिषद में प्राप्त होता है? कठोपनिषद में, कठोपनिषद में। तो नचिकेता और यम का जो संवाद है वो किस उपनिषद में प्राप्त होता है? ये क्वेश्चन पेट में, पेट में या पेट में ना कहकर हम सीधे कहें कि यूपी ट्रिपल एस सी के एग्ज़ाम में क्वेश्चन आ भी गया है। पेट तो अभी एक ही बार हुआ है, तो ये क्वेश्चन आ चुका है, ये इंपॉर्टेंट है। कठोपनिषद, नचिकेता और यम का संवाद इसमें वर्णन किया गया है। फिर यहाँ वैदिक नदी कुंभा, ये जिसको हम काबुल बियास बोलते हैं, पहले इसका नाम था कुंभा, इसका स्थान कहाँ निर्धारित होना चाहिए? तो बेसिकली आप सभी लोग जानते हैं काबुल अफगानिस्तान में, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। फिर है कपिल मुनि द्वारा प्रतिपादित दार्शनिक प्रणाली है कपिल मुनि द्वारा, तो सांख्य दर्शन के रचयिता या प्रतिपादक कपिल मुनि थे, ऑप्शन बी सही हो जाएगा, सांख्य दर्शन कपिल।
फिर क्वेश्चन है, भारत के किस स्थल की खुदाई से लौह धातु के प्रचलन के प्राचीनतम प्रमाण मिले हैं या साक्ष्य मिले हैं? तो ऑप्शन बी अतरंजी खेड़ा हो जाएगा। यहाँ पर लोह, लोहे की धातु के साक्ष्य मिले, लौह धातु के प्रमाण मिले, आप किसी भी प्रकार से इसको बोले, अतरंजी खेड़ा आपका ऑप्शन बी सही होगा। निम्नलिखित में से किसका संकलन ऋग्वेद पर आधारित है? तो सामवेद का संकलन जो है ये ऋग्वेद पर आधारित है, ऑप्शन बी सही हो जाएगा, सामवेद। निम्नलिखित में से कौन प्रस्थान त्रयी में, ये प्रस्थान त्रयी, हाँ, चलिए प्रस्थान त्रयी होना चाहिए या फिर देख लीजिएगा इसको एक बार। निम्नलिखित में से कौन प्रस्थान त्रयी में शामिल नहीं है? तो भागवत गीता शामिल है, ब्रह्मसूत्र, उपनिषद ये भी शामिल है, भागवत नहीं शामिल है। भागवत देखिए, भागवत गीता अलग है और भागवत अलग है, तो भागवत प्रस्थान त्रयी में नहीं शामिल है, क्वेश्चन आ सकता है। कर्म का सिद्धांत संबंधित है तो मीमांसा दर्शन, जो छह दर्शन है उसमें से मीमांसा दर्शन जो है वहाँ से कर्म का सिद्धांत एक प्रकार से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है, शतपथ ब्राह्मण किससे संबंधित है? देखिए जितने भी वेद हैं उनके अपने अपने ब्राह्मण ग्रंथ भी हैं, जैसे ऋग्वेद के दो ब्राह्मण ग्रंथ, सामवेद के दो ब्राह्मण ग्रंथ, ऐसे मतलब हर एक ग्रंथ, हर एक ग्रंथ के हर एक वेद के अपने ब्राह्मण ग्रंथ हैं। तो अब यहाँ पर एक ब्राह्मण ग्रंथ का नाम दिया शतपथ ब्राह्मण। अब ये किस वेद से संबंधित है? तो यजुर्वेद से संबंधित है, सॉरी यहाँ पर यजुर्वेद हो जाएगा ऑप्शन डी। शतपथ ब्राह्मण यजुर्वेद से संबंधित है। ऐसे प्रश्न पूछे जा सकते हैं। चरक संहिता नामक पुस्तक किस विषय से संबंधित है? तो आप सभी लोग जानते हैं चरक जो है वो चिकित्सा से संबंधित है, तो चरक संहिता भी उनकी जो पुस्तक है वो भी चिकित्सा से ही संबंधित रहेगी, ऑप्शन सी। यज्ञ संबंधी विधि विधानों का पता चलता है यजुर्वेद में, यज्ञ संबंधी विधि विधानों का पता चलता है तो ऑप्शन डी हो जाएगा यजुर्वेद में। इसमें यज्ञ और जो भी कुछ और भी प्रक्रियाएं दी हुई हैं यज्ञ से संबंधित, वो सारी चीज़ें वर्णन की, उनका सारे, उन सारी चीज़ों का वर्णन किया गया है यजुर्वेद में। वैदिक युगीन सभा क्या होती थी? गांव के व्यवहार, व्यावसायिक लोगों की संस्था, राज दरबार होता था, राज के समस्त लोगों की एक राष्ट्रीय सभा थी या फिर मंत्री परिषद थी। तो जो सभा होती थी वैदिक काल में वो एक मंत्री परिषद होती थी, मंत्रियों का एक समूह कह सकते हैं आप उसको। फिर ये है देखिए, वैदिक युग में प्रचलित लोकप्रिय शासन प्रणाली थी, तो गणतंत्र ऑप्शन सी हो जाएगा। गणतंत्र सबसे ज़्यादा प्रचलित और लोकप्रिय शासन प्रणाली थी।
सबसे प्राचीन वेद कौन सा है? ऋग्वेद। ऑप्शन ए सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन भारतीय दर्शन की आरंभिक विचारधारा है? तो सांख्य दर्शन जो है ये भारतीय दर्शन की आरंभिक विचारधारा, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। सांख्य, योग, न्याय, वैशेषिक, मीमांसा, वेदांत, ये छह दर्शन हैं। तो छह विभिन्न भारतीय दर्शनों की स्पष्ट रूप से अभिव्यक्ति कहाँ हुई है, किस युग में हुई है? ये जो छह दर्शन है, सांख्य दर्शन, योग दर्शन, न्याय दर्शन, वैशेषिक दर्शन, मीमांसा दर्शन, वेदांत दर्शन, तो इनकी जो अभिव्यक्ति हुई है स्पष्ट रूप से वैदिक युग में हुई है। और एक बात और है कि इनके जो रचयिता हैं उनका नाम भी आप याद रखिएगा। ये छह दर्शन हैं, इनके अलग-अलग रचयिता भी हैं। सामवेद में कितनी ऋचाएं हैं? सामवेद में 1875 ऋचाएं हैं सामवेद में। अब यहाँ क्वेश्चन है, इस सेट का अंतिम क्वेश्चन है, तंत्र मंत्र जादू टोना का वर्णन किस वेद में है? तो अथर्ववेद में है। तंत्र मंत्र जादू टोना अथर्व वेद, ऑप्शन डी सही हो जाएगा। आपका जो तीसरा सेट था कंप्लीट हो गया। इसके बाद हम लोग चौथा सेट करेंगे। अगर वीडियो आपको पसंद आ रहा है तो उसको लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए। चैनल पे पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।